मैं एक दलित होने के नाते अब मुसलमानों पर, दलितों पर जो भारत के अंदर अत्याचार हो रहा है, संविधान के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं ये लोग।
कौन अत्याचार कर रहा है?
ये भाजपा कर रही है, गुजरात के लोग कर रहे हैं, मोदी जी कर रहे हैं। भाजपा सरकार को उखाड़ फांकने की ताकत रखता है तुम्हारा भाई।
है जो दानिश भाई को एक मुसलमान होने के नाते जो संसद के अंदर गालियाँ दी गई, बट उन्हें आतंकवादी कहा गया, उन्हें <laughs> कहा गया, इनको पार्लियामेंट से बिल्कुल सस्पेंड करना चाहिए, टर्मिनेट करना चाहिए।
है आप?
ये ये बनिया है, अमित शाह चला रहा है पूरी सरकार को, मोदी जी का, मोदी जी भी उनके नौकर है उसका।
ऐसा लग रहा है कि जो संसद के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा मतलब मुसलमानों को बुरा भला कहेगा उसको जल्दी प्रमोशन मिल जाता।
मैं इस समय बीएसपी सांसद दानिश अली के आवास पर हूं और लगातार उनको जनता का समर्थन मिल रहा है। ऐसा बहुत कम बार होता है कि आपके नेता के मिलने के लिए जनता आने लगे। पूरी सिंपैथी मिल रही है उनको, उनके साथ जो संसद में हुआ, जिस तरह का व्यवहार हुआ, जिस तरह से बिधूड़ी के गाली गलौज हुई, उसके बाद जनता का समर्थन जो है वो दानिश अली को मिल रहा है। मेरे कैमरामैन दिखाएंगे कि मैं पिछले जब से ये घटना हुई है चार पाँच दिनों से देख रहा हूँ कि लगातार उनके क्षेत्र के, देश भर के पॉलिटिकल नेता, आम आदमी सब उनसे मिलने आ रहे हैं और इससे लग रहा है कि लगातार जनता में जो मैसेज गया है कि दानिश अली कहीं ना कहीं पीड़ित हैं, उनके साथ धर्म की वजह से या पार्टी की वजह से जो बदसलूकी हुई है, तो आम लोग जो हैं, आम जनता जो है वो समर्थन दे रहा है। ऐसे वक्त में जब नेताओं से लोगों का रुझान खत्म हो रहा है, दानिश अली के पक्ष में लोग खुद चलकर उनके आवास पर आ रहे हैं। कहाँ से आए भाई साहब?
हम तो दिल्ली से ही आए, दिल्ली में ही रहते हैं।
तो क्यों क्यों लगा पहली बार आए हैं? इससे पहले भी आते रहते थे?
नहीं, ये जो दानिश भाई थे समाजवादी आंदोलन से थे और ये छात्र राजनीति से।
नहीं नहीं, जब सांसद बन गए तब अभी आए ना, जब ये घटना हुई है, पहले तो नहीं आए थे ना?
जी जी जी, हाँ हाँ हाँ, पहले नहीं आए थे हम, क्योंकि हम तो लोक जनशक्ति पार्टी में हैं, पासवान जी की पार्टी के अध्यक्ष हैं।
हाँ, तो क्यों आए हैं आज?
सिर्फ हम इसलिए आए हैं जो दानिश भाई को एक मुसलमान होने के नाते जो संसद के अंदर गालियाँ दी गई, बट उन्हें आतंकवादी कहा गया, उन्हें <laughs> कहा गया, इस तरीके के यूज नहीं करना चाहिए और ना ही ऐसी बातें होनी चाहिए।
हम्म
मुझे ऐसा लग रहा है कि जो संसद के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा मतलब मुसलमानों को बुरा भला कहेगा उसको जल्दी प्रमोशन मिल जाता। तो शायद रमेश बिधूड़ी जी को भी यूँ है कि हमें भी शायद वो मोदी जी या उन अमित शाह जी उनको कैबिनेट मंत्री।
हम्म लेकिन यहाँ तो मामला उल्टा हो रहा है, यहाँ तो दानिश अली को समर्थन मिल रहा है, लोग मतलब ट्रक के ट्रक आ रहे हैं रोज।
हाँ, तो हम भी इसीलिए आए, मिलने आए भाई से, मगा मिल कर के आएंगे और देखेंगे क्या है। तो यहाँ पे तो आप देख ही रहे हो बहुत ज़बरदस्त समर्थन है इनके, और जो है National media से लेके सभी दिखा रहे हैं इनका, ये गलत हुआ, जो भी हुआ गलत हुआ है।
गलत हुआ इनके साथ,
हाँ जी, बहुत ज़्यादा गलत हुआ।
क्या होना चाहिए
अब क्या ना होना चाहिए, उनको पार्लियामेंट से बिल्कुल सस्पेंड करना चाहिए, टर्मिनेट करना चाहिए।
है? आपका क्या नाम है?
मेरा नाम देवेंद्र भारती है और गढ़ अमरोहा लोकसभा के हमारे लोकप्रिय सांसद हैं।
अच्छा,
हम गढ़ मुक्तेश्वर के रहने वाले हैं और बहुजन समाज पार्टी का पूर्व में जिलाध्यक्ष हूँ।
हम्म,
और आज हम लोग यहाँ सांसद जी के आवास पर दिल्ली
पहली बार आए हैं, पहले भी आए थे?
नहीं, एक दो बार पहले भी आए हैं, मगर इस घटना से पूरे क्षेत्र में पूरे समाज में सर्व समाज के लोग यहाँ पर माननीय लोकप्रिय सांसद
हम्म, राष्ट्रीय नेता हो गए अब दानिश जी, बच्चा बच्चा चर्चा कर रहा है।
दानिश अली जी के साथ जो ये घटना हुई है बड़ी निंदनीय है और बीजेपी के सांसद ने जो ये किया है उनको तत्काल ये लोगों की मांग है, क्षेत्र के लोगों की मांग है कि इनको अब उनकी सदस्यता तुरंत खत्म होनी चाहिए।
हम्म, आप कहाँ से आए हैं? आप कहाँ से आए हैं? कहाँ से आए हैं?
मैं गढ़मुक्तेश्वर से, मेरा नाम सोनू कुमार जाटव है।
क्या नाम है? अच्छा, आप आप समर्थन करने आए हैं।
मैं मैं पूरी पूर्ण तरह से दानिश अली जी का समर्थन करता हूं और बल्कि मैं इनके जो भाजपा सरकार को उखाड़ फेंकने की ताकत रखता है तुम्हारा भाई।
हम्म,
मैं एक दलित होने के नाते अब मुसलमानों पर, दलितों पर जो भारत के अंदर अत्याचार हो रहा है, संविधान के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं ये लोग, ये भाजपा कर रही है, गुजरात के लोग कर रहे हैं, मोदी जी कर रहे हैं।
कौन अत्याचार कर रहा है? कौन है, कौन है? हाँ, अरे मोदी जी तो खुद ही पिछड़ा के बेटा हैं,
वो मैं कह रहा हूँ भारत को जो चला रहा, भारत देश को जो चला, गुजरात चला रहा है, गुजराती चला रहा है, यहाँ गुजराती नहीं चलेगी। यूपी
मोदी जी खुद ही पिछड़ा हैं,
पिछड़ा नहीं है, ये, ये बनिया है, ये ये बनिया है। अमित शाह चला रहा है पूरी सरकार को, मोदी जी का, मोदी जी भी उनके नौकर है उसका।
तो आप लोग दानिश अली के साथ हैं।
मैं दानिश अली जी के साथ हूँ, पूर्ण तरह से साथ हूँ, जन आंदोलन भी करने के लिए तैयार हूँ इनके लिए।
तो देखिए, नेता तो मिल ही रहे हैं, उसको लोग कह रहे हैं कि पॉलिटिक्स हो रही है। राहुल गांधी मिलने आए थे, संजय सिंह आए थे, तमाम पॉलिटिकल पार्टी के लोग आ रहे हैं, लेकिन आम पब्लिक, आम पब्लिक के मन में जो सिंपैथी है उसको महसूस कीजिए। और लोग दूर दूर से अपना पैसा खर्च करके, अमूमन क्या होता है कि लोग नेताओं, जनता को गाड़ी में भर के खाना देना है, कुछ पैसा देना है, तब लाते हैं। कल भोपाल में प्रधानमंत्री की रैली थी, बहुत व्यवस्था की गई थी, कुर्सियां नहीं भरी। दानिश अली की को फ़ायदा तो हो रहा है, पॉपुलैरिटी तो मिली है, उनके साथ जो व्यवहार हुआ उसके बाद लोगों की सिंपैथी मिल रही है, लोग उनके आवास पर दिल्ली में मिलने आ रहे हैं। और ऐसे ही मैंने पहले भी आपको इंटरव्यू दिखाया था, किसान कम्युनिटी के लोग, किसान सब आए हुए थे और एस सी एस टी और माइनॉरिटी के लोग आए हुए हैं, कुछ और लोग हैं। क्या नाम है सर,
मेरा नाम अब्दुल लतीफ़, मैं दिल्ली से आया हूँ, चंदौसी से रहने वाले हैं।
कहाँ से आए हैं? अच्छा,
हाँ, तो दानिश भाई के जो हादसा हुआ, इनको जो गलत शब्द कहे उसके विरोध में हम यहाँ आए हैं। दानिश भाई जो हैं बहुत सभ्य लोग घर से हैं, वो मतलब वो भाषा इस्तेमाल नहीं कर सकते जो बीजेपी के सांसद बिधूड़ी ने की है।
हम्म
और वो।
हम्म, हैं, आप कहाँ से आए हैं?
जी मैं गढ़ से आया हूँ, बदरखे से।
आप भी घर से आए हैं?
जी।
क्यों आए हैं?
दानिश भाई से मिलने आए जी। जो उन्हें बुरा भला कहा गया,
ठीक नहीं हुआ।
गलत हुआ ये, बिल्कुल गलत हुआ ये। धर्म के नाम पे ये बोलते हैं, ये गलत है, उल्टा सीधा कोई बोल।
हम्म, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम अशरफ हुसैनी है, मैं मेरठ से हूँ बेसिकली।
हम्म, कहाँ से आए हैं? हम्म
देखिए, मैं ये बात कहूँगा, इतना कहूँगा कि एक शिक्षा होती है और एक संस्कार होते हैं।
हम्म
शिक्षा वो होती है कि इंसान दुनिया में कहीं से भी हासिल कर सकता है, लेकिन संस्कार एक ऐसी चीज़ है जो घर से ही मिलते हैं, माँ बाप की गोद से मिलते हैं।
हम्म हम्म हम्म
तो जैसे इनके संस्कार हैं वैसे ही इनका रवैया है।
हम्म
और हमारा मुतालबा ये है कि जो रमेश बिधूड़ी जी ने किया है दानिश अली जी के साथ, वो माफ़ी मांगने से ना ख़त्म होने वाला है।
हम्म हम्म।
जो ये कहा है कि उनको वार्निंग दे के छोड़ दिया गया है, ये काफ़ी नहीं है।
तो देखिए, एक पॉलिटिकल पॉलिटिकल टर्निंग समझिए इसको। दानिश अली एक खासकर मुस्लिम समाज में इतनी घुस पैठ बढ़ी है उनकी, और वो कम से कम अभी फ़िलहाल विवादित रूप से, अविवादित रूप से कहें जिस तरह से उनके साथ व्यवहार हुआ है, मुस्लिम कम्युनिटी ने उनको अपना नेता मान लिया है, कम से कम मुस्लिम समाज। और सबसे बड़ी बात है कि तमाम पॉलिटिकल पार्टी जो विपक्ष में है, जो इंडिया गठबंधन में है, वो पॉलिटिकल पार्टियां सारा उनके साथ है। ये अलग बात है कि वो बीएसपी के सांसद हैं, बीएसपी अभी इंडिया गठबंधन में नहीं है, लेकिन अगर पब्लिक की बात करें, पब्लिक परसेप्शन की बात करें, सिंपैथी की बात करें, तो दानिश अली के साथ देश का पूरा मुसलमान जो है वो खड़ा है। उनको लगता है कि उनके साथ ठीक नहीं हुआ है, गलत हुआ है, उनकी सिंपैथी मिल रही है। और वहीं पॉलिटिकल पार्टियों की बात करें तो इंडिया गठबंधन उनके साथ खड़ा है, जबकि उनकी पार्टी इंडिया गठबंधन में नहीं है। वहीं खासकर जो शोषित वंचित समाज के लोग हैं, जो एससी, एसटी, ओबीसी, किसान कम्युनिटी के लोग हैं, वो दानिश अली के प्रति अपनी पूरी सहानुभूति दिखा रहे हैं। और जो संसद में घटना हुई है उसके बाद से दानिश अली का पॉलिटिकल ग्राफ तो बढ़ा है और, और उनको पॉलिटिकली फ़ायदा होता दिख रहा है, क्योंकि वो मुस्लिम समाज ने उनको इसको, इस पूरे घटना को अपने सम्मान के ऊपर ठेस के तौर पे लिया। उनको लगा है कि ये दानिश अली की के साथ नहीं हुआ है, बल्कि पूरी कम्युनिटी के साथ हुआ है। और ये राजनीतिक रूप से देखें तो दानिश अली के लिए और उनको मजबूत, उनकी राजनीति को मजबूत करता है। आप लोग की क्या प्रतिक्रिया, अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। Shambhu Kumar Singh, national Dastak, Delhi.
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SCRIBE करने के लिए रेड कलर के SCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।